Good morning everyone, this is Akanksha and you are watching Trickology Study Zilla. आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे महोत्सव, सम्मेलन और बैठकों के बारे में। तो जितनी भी मतलब 2020 में चाहे 2019 में, में जितनी भी बैठकें हुई हैं, जितने भी सम्मेलन हुए हैं, वो सभी हम ट्रिक से याद करेंगे, क्योंकि बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट हो जाती है जिसको याद करना, याद रख पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इससे बेहतर है कि हम ट्रिक से याद करें ताकि एग्ज़ाम में आपको ऑप्शन दिखते ही थोड़ा हिंट मिल जाए और आप आसानी से करेक्ट ऑप्शन पे पहुँच जाएँ। तो इस ये सभी जो है जितने भी आएंगे लगभग तीस, तीस मुझे लगता है कि होंगे, तो इन सभी को हम ट्रिक से याद करेंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं। लोसार महोत्सव। देखिए जो लोसार, एक होता है लोसार महोत्सव और एक होता है लोसांग महोत्सव, तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। क्या होता है, एक लोसांग महोत्सव। तो जो लोसार महोत्सव होता है इसका आयोजन किया गया था हिमाचल प्रदेश में, लेकिन अगर लोसांग महोत्सव की बात करें तो इसका आयोजन होता है सिक्किम में। तो कैसे ध्यान रखेंगे, दोनों में कंफ्यूज नहीं हो, होना है। देखिए जो सॉन्ग होता है, अगर हमें सिक्के मिल जाएं, सिक्के यानी पैसे, अगर हमें सिक्के मिल जाए तो बड़ी खुशी होती है, लोग गाने गाने लगते हैं। सॉन्ग, सॉन्ग का मतलब क्या होता है, गाने गाने लगते हैं सिक्के मिलने पे। तो लो सॉन्ग और तो क्या सिक्के मिलने पे लोग क्या करने लगते हैं, गाने गाने लगते हैं। तो लोसांग महोत्सव कहाँ आयोजन कहाँ पे हुआ था, सिक्किम में। और अगर सारे के सारे पैसे चले जाएं तो चेहरा कैसे हो जाता है, बिल्कुल अपसेट हो जाता है ना। तो सारे के सारे पैसे जो है अगर चले जाएं तो चेहरा कैसा हो जाता है, अपसेट हो जाता है, मूड ख़राब हो जाता है। तो लोसार महोत्सव कहाँ पे, हिमाचल प्रदेश में। तो देखिए बस आपको थोड़ी हिंट चाहिए, अगर सॉन्ग हम कब गाते हैं, जब हमें सिक्के मिलते हैं, और सारे के बाद में क्या हुआ, सारे के सारे पैसे क्या हो गए, चले गए। तो इसे हिमाचल याद रख लीजिए। और उसके नेक्स्ट देखिए कि आठवां अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट, इसको ध्यान कैसे रखेंगे। देखिए जब कोई घूमने फिरने किसी मार्ट में जाते हैं ना, मार्ट यानी जैसे वी मार्ट हो गया, जो भी, जो जितने भी मार्ट हो गए, शॉपिंग मॉल, तो वहाँ पे क्या करते हैं, कुछ लोग कुछ चीज़ जो बच्चे होते हैं ना, उनको सामान इतना पसंद आ जाता है कि वहीं पे फॉल यानी गिर पड़ जाते हैं कि नहीं हमको ये चाहिए चाहिए। तो इम्फाल यानी फाल हो जाते हैं, गिर जाते हैं कि नहीं हमको ये चाहिए। मार्ट में जाने के बाद हर सामान उनको चाहिए, चाहने ही जाने लगता है। तो इम्फाल यानी जो कि किसकी कैपिटल है, मणिपुर की कैपिटल है। तो ये से ध्यान रखिएगा। उसके बाद नारंगी संतरा या फिर ऑरेंज महोत्सव, ये कहाँ पे मनाया गया, ये मणिपुर में। और संघाई महोत्सव भी जो है वो मणिपुर में मनाया जाता है। तो कैसे ध्यान रखेंगे, देखिए नारंगी, वैसे आप देखिए आप कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि जो संतरे होते हैं वो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में नागपुर में सबसे ज़्यादा होते हैं। तो ये वहाँ पे नहीं आयोजन किया गया था, बल्कि ये मणिपुर में किया गया था। तो बस ऐसे ध्यान रखिए कि जो मणि का शेप होता है, मणि का जो आकार होता है वो नारंगी की तरह होता है। तो बस ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि कैसा मणिपुर में इसका आयोजन किया गया था। और संगाई, महोत्सव ये तो काफ़ी फेमस है, ये भी कहाँ पे, मणिपुर में। और सेकंड है उसके बाद देखिए राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव, इसका आयोजन रायपुर में किया गया था, रायपुर छत्तीसगढ़ की कैपिटल। तो देखिए जनजाति की अगर बात करें तो जनजाति जो है वो क्या होती है, अगर इंडिया में देखें तो बहुत ही ज़्यादा कम है, तो बहुत कम है। अगर पूछा जाए कितनी है जनजाति भारत में, तो मान लीजिए किसी ने उत्तर दिया छत्तीस है, तो छत्तीस से छत्तीसगढ़ याद रखिए कि तो जनजाति बहुत कम है, कितनी है, छत्तीस है, तो छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर में इसका आयोजन किया गया था। उसके बाद है हॉर्नबिल फेस्टिवल। तो हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है देखिए अक्सर नागालैंड का ये एक फेस्टिवल है। तो 2019 में इसका आयोजन नागालैंड में किया गया था, लेकिन 2020 का आयोजन ये लगभग फरवरी में आई थिंक हुआ था। तो फरव 2020 में जो है इसका आयोजन जो हुआ था वो त्रिपुरा में हुआ था, ये ध्यान रखिए। और त्रिपुरा में एक बरमुआ इको पार्क है, वहाँ पे किया गया था। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि हॉर्नबिल फेस्टिवल 2020 त्रिपुरा में हुआ था। ये हमें पता है कि अगर एग्ज़ाम में आ गया कि 2020 का आयोजन कहाँ हुआ था तो बहुत लोग गलत करके आएंगे, तो ये इतना अलग है कि आप ध्यान रख रखिएगा। नेक्स्ट है कि पांचवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव, इसका आयोजन जो किया गया था वो कोलकाता में किया गया था। और कोबिता उत्सव का आयोजन भी कहाँ पे किया गया था, कोलकाता में। तो कैसे इसको ध्यान रखिएगा कि देखिए कविता, तो कब अगर जो बंगाली भाषा देखें तो बंगाली भाषा में लोग कैसे बोलते हैं, जैसे रसगुल्ला हम लोग बोलते हैं तो वहाँ के लोग कहते हैं रोसोगुल्ला, और कविता को कैसे बोलेंगे वो लोग कोबिता। तो नाम में ही कुछ वैसा ही आ रहा है प्रोनाउंसिएशन, तो ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि कोलकाता कोबिता महोत्सव कोलकाता में इसका आयोजन किया गया था। और पांचवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन भी कहाँ, कोलकाता में ही किया गया था। उसके बाद चापचार कूट त्यौहार जो है वो कहाँ पे, मिज़ोरम में किया गया था। तो देखिए मिज़ोरम कैसे ध्यान रखेंगे, रम यानी रम की बात कर रहे हैं, तो भाई अगर आप रम ज़्यादा पियेंगे तो क्या हो जाएंगे, कूटे जाएंगे ना, ठीक है, चार पांच बार क्या हो जाएंगे, कूटे तो जाएंगे ही। तो मिज़ोरम में किसका आयोजन किया गया था, चापचार कूट महोत्सव। बाली यात्रा, बाली यात्रा महोत्सव, नुआखाई महोत्सव और बहुदा यात्रा, ये तीनों कहाँ पे इसका आयोजन किया गया था, उड़ीसा में। तो ये बाली यात्रा या फिर यात्रा करके ये सारे तो बहुत ही ज़्यादा फेमस है। नुआखाई, तो नुआखाई महोत्सव देखिए ये ध्यान रखिएगा कि जब वहाँ पे चावल की, आप लोगों को पता होगा कि उड़ीसा में जो है वो चावल की खेती कितनी ज़्यादा होती है, तो जब वहाँ पे चावल की कटाई वगैरह सब कुछ हो जाता है तो वहाँ पे नुआखाई महोत्सव मनाया जाता है। तो क्योंकि नए नए खाने को मिलता है, चावल नया नया आता है, तो इसलिए ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि नुआखाई महोत्सव। और बहुदा यात्रा, कहीं कहीं यात्रा मिलेगा तो बहुदा यात्रा भी क्या मिल होगा, उड़ीसा में। उसके बाद संगम महोत्सव, संगम उत्सव और खीर भवानी मेला, इसका आयोजन जो था वो जम्मू कश्मीर में किया गया था। तो देखिए कैसे ध्यान रखेंगे, संगम, आ, वैसे हम वो संगम मेले की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, जो कि इलाहाबाद में पिछली बार लगा था। तो संगम यहाँ पे उत्सव की बात की जा रही है। तो ये जम्मू कश्मीर में इसका आयोजन किया गया था। कैसे याद रखेंगे, देखिए संगम मतलब सारे गम को भूल जाओ, ठीक है, लो ये खीर खाओ। मान लीजिए कि कोई बहुत ही अपसेट है तो क्या क्या बोल रहे हैं उसको, सारे गम को भूल जाओ, लो ये खीर खाओ। और खीर में हम जानते हैं खीर में क्या पड़ती है, किशमिश पड़ती है ना, तो किशमिश से ध्यान रखेंगे कश्मीर। ओके, सारे गम भूल जाओ यार, ये लो खीर खाओ, ठीक है। तो खीर में क्या पड़ी होती है, कश्मीर, सॉरी किशमिश, तो जम्मू कश्मीर। उसके बाद पांचवा अंतर्राष्ट्रीय पांचवा अंतर्राष्ट्रीय रामायण महोत्सव इसका और सोपान महोत्सव, ये दोनों जो है नई दिल्ली में। तो कैसे ध्यान रखेंगे, देखिए रामायण अगर किसी से पूछा जाए कि नई दिल्ली के लोग, मतलब देखिए नई दिल्ली अगर वो सुना जाए तो कितनी हाईटेक वो लगता है ना। तो अगर बोला जाए कि नई दिल्ली के लोग रामायण देखते होंगे क्या, है ना, तो किसी ने बोला कि सपने में भी नहीं, ठीक है, वो लोगों के पास इतना टाइम ही नहीं होगा कि वो लोग रामायण देखते हों, ठीक है। तो कैसे रखेंगे रामायण, नई दिल्ली के लोग रामायण देखते होंगे क्या, सपने में भी नहीं। तो सपने में भी नहीं से सोपान महोत्सव और कहाँ पे नई दिल्ली, और रामायण महोत्सव ये दोनों नई दिल्ली। उसके बाद आदि महोत्सव, आदि महोत्सव का आयोजन लेह लद्दाख में किया किया जाता है। तो कैसे ध्यान रखेंगे, देखिए आदि का मतलब क्या होता है, बिगिनिंग यानी शुरुआत। तो अगर भारत की शुरुआत देखें तो कहाँ से होती है, अगर हम टॉप से जाएं तो सबसे पहले क्या पड़ेगा, लेह लद्दाख। तो बहुत ही आसान है, आदि मतलब क्या होता है, शुरुआत होती है ना, आदि मतलब। तो हमारा भारत की शुरुआत कहाँ से होती है, अगर ऊपर से देखें तो लेह अगर आपको आना पड़ेगा तो सबसे पहले लेह एंटर करेंगे, फिर आप आएंगे कश्मीर में, जम्मू कश्मीर आएंगे। तो लेह आदि महोत्सव का आयोजन लेह लद्दाख में किया जाता है। काला घोड़ा महोत्सव, गुड़ी पड़वा, इन दोनों का आयोजन कहाँ होता है, काला घोड़ा महोत्सव भी काफ़ी फेमस है, गुड़ी पड़वा भी बहुत फेमस है। तो हालांकि याद करने के कैसे, देखिए अगर गुड़ की बात करें, गुड़ जो होता है जो कि गन्ने से बनाया जाता है, तो गुड़ का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है, तो मुंह से, मुंह में पानी से मुंबई ध्यान रखेंगे। काला घोड़ा बना लीजिए ऐसे ही, हाँ ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि गुड़ गुड़ के साथ लोग काला क्या करते, काला चना खाते हैं, और का, जो चना होता है वो घोड़े को कितना पसंद होता है, ऐसे ऐसे भी करके को रिलेट करके बस ध्यान रखिएगा। ऐसे भी अगर याद है तो कोई बात नहीं। नेक्स्ट है फ्लेमिंगो का त्यौहार। तो देखिए फ्लेमिंगो जो होती है वो एक प्रकार की पक्षी होती है, और फ्लेमिंगो यहाँ पे आंध्र प्रदेश में एक वो है तट है, पुलिकट, पुलिकट वो लेक है, यानी पुलिकट झील है, वहाँ पे ये जो फ्लेमिंगो पक्षी है ये काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा आता है। तो इसीलिए जब वो आते हैं तभी फ्लेमिंगो का त्यौहार मनाया जाता है। तो ये तो वैसे ही इम्पोर्टेंट है, फ्लेमिंगो याद रखिएगा। और अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव, तो ये तो आप सभी को पता होगा, बीकानेर राजस्थान में। उसके बाद द्विजिंग महोत्सव, अम्बुबाची मेला और रोंगाली या फिर बिहू उत्सव। तो बिहू तो जानते ही हैं, रोंगाली बिहू या फिर बिहू त्यौहार जो है ये असम में मनाया जाता है।
बात होती है, देखिए द्विजिंग महोत्सव कंफ्यूज हो सकते हैं और अम्बुबाची मेला कैसे ध्यान रखेंगे। द्विजिंग और बीजिंग, देखिए बीजिंग जो होती है वो किसकी कैपिटल है, चाइना की कैपिटल है। तो दोनों सेम सेम नहीं लग रहे हैं, द्विजिंग बीजिंग द्विजिंग बीजिंग, तो सेम सेम, तो सेम सेम असम आ रहा है ना, सेम सेम असम, तो ऐसे ध्यान रखिएगा। और अम्बुबाची मेला, अम्बुबाची में देखिए चाची, देखिए जो चाची को, जैसे मान लीजिए मेरी चाची को क्या आता है, सम करना भी नहीं आता, सम यानी जोड़ करना भी नहीं आता, और सम जो है वो किस राज्य में आता है, असम में, ऐसे याद रखिएगा। उसके बाद करावली उत्सव और मंगलुरु, तो इसका तो काफ़ी मुझे ट्रिक उतना समझ तो नहीं आ रहा था, लेकिन आप ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि जैसे जो पंडित जी बताते नहीं है कि ये मंगला है, मंगला मंगली जो भी है वो लोग बताते हैं। तो देखिए मंगला मंगली अगर कोई भी लड़का लड़की हो जाता है तो वो क्या बोलते हैं कि इसकी जल्दी किसी और से शादी करा दो ना, करा दो, या फिर शादी करा जल्दी, है ना, तो शादी करा दो तो करा से करावली हो गया, है ना। अब ऐसे भी ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद थुम्बी महोत्सव, और थुम्बी महोत्सव या फिर ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल, ये केरल में इसका आयोजन किया गया था। तो थुम्बी को कैसे ध्यान रखेंगे, कुछ आप लोग भी ट्रिक बना लीजिए। अगर थुम्बी महोत्सव का कोई ट्रिक बन रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आंगन और वैश्विक रसद सम्मेलन नई दिल्ली में। तो देखिए आंगन अगर पूछा जाए कि भारत का आंगन कौन सा है, तो भारत का आंगन तो लोग मतलब बस ऐसे ही इमेजिन करिए कि भारत कोई बिल्डिंग है और उसका आंगन नई दिल्ली है, क्योंकि एक आंगन एक ऐसा प्लेस होता है जो बिल्कुल बीचों बीच होता है, है ना, तो बीचों बीच होता है तो नई दिल्ली समझ लीजिए, ऐसे करके आंगन ध्यान रखिएगा। और आंगन का फुल फॉर्म है कि ए का मतलब होता है ऑगमेंटिंग और एन का मतलब, ए का मतलब ऑगमेंटिंग, एन का मतलब नेचर बाय ग्रीन, जी का मतलब ग्रीन और ए का मतलब अफोर्डेबल और एन का मतलब होता है न्यू हैबिटेट, यानी augmenting nature by green affordable new habitat. तो ऐसे ध्यान रखिएगा कि नई दिल्ली। उसके बाद रसद सम्मेलन, वैश्विक रसद सम्मेलन, ये भी नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया था। तो ऐसा ध्यान रखिए कि अगर कोई भी रसीद कटानी है तो बोला जाता है जाओ नई दिल्ली से इसकी रसीद कटेगी, है ना, तो बस याद करने के लिए ऐसा बनाया गया है। पांचवा धर्म सम्मेलन, धर्म धर्म धम्म सम्मेलन। तो आप लोगों को पता है कि राजगीर जो है वो यहाँ कितना फेमस है बौद्ध वगैरह के लिए। तो धर्म, पांचवा धर्म धम्म सम्मेलन कहाँ पे हुआ था, राजगीर, राजगीर में, जो कि बिहार में है। और बथुकम्मा उत्सव और बोनालू त्यौहार, ये दोनों तेलंगाना में इसका आयोजन किया गया था। वन सेकेंड, हम्म, तो देखिए बथुकम्मा उत्सव और बोनालू त्यौहार तेलंगाना में इसका आयोजन किया जाता है। तो कैसे याद रखेंगे, बोनालू, पहले बोनालू देखते हैं। तो बोनालू में आलू छिपा हुआ है, बोनालू आलू, तो आलू को क्या करते हैं, जब फ्रेंच फ्राइज़ आप लोग खाए होंगे ना, तो आलू को क्या करते हैं, फ्राई करते हैं, किसमें, तेल में। तो आलू को, आलू को क्या करते हैं, हमेशा तेल में तलते हैं ना, तो आलू बोनालू त्यौहार कहाँ पे, तेलंगाना। और बथुकम्मा को कैसे आता है, कहीं कहीं बथुकम्मा मिलेगा, कहीं कहीं देखिए यहाँ पे बथुकुम्मा लिखा है। तो ऐसा कौन करता है भाई, हमारी अम्मा तो बनाती हैं, ठीक है, आलू, आलू को तेल में कौन तलेगा, अम्मा, तो अम्मा से बनाएंगे बथुकम्मा, ओके। उसके बाद निर्मल, निर्मल जल महोत्सव, नीरमहल जल महोत्सव होना चाहिए वैसे ये तो। और खर्ची पूजा महोत्सव और लाई हरोबा, तो नीरमहल तो बहुत ही फेमस है, ये, इसकी ट्रिक की ज़रूरत नहीं है। खर्ची पूजा भी, और खर्ची पूजा देखिए जिनको नहीं पता है ऐसे ध्यान रखिए कि खर्ची पूजा जब हमें पैसे मिलते हैं तो पूरे के पूरे पैसे क्या होते हैं, खर्च हो जाते हैं। तो पूरे के पूरे पैसे खर्च हो जाते हैं, सिर्फ पूरा त्रिपुरा जिस राज्य में पूरा है बस वही ट्रिक लगा दीजिएगा, तो त्रिपुरा में पूरा आ रहा है। उसके बाद लाई हराओबा, इसको कैसे कहेंगे, लाई जो खाने वाला लाई होता है ना, तो अगर वो थोड़ा सा भी रख दिया जाए, जैसे गर्मियों का सीज़न होता है या कोई भी सीज़न हो, अगर लाई थोड़ा सा रख दिया जाए तो पूरा का पूरा लाई क्या हो जाता है, चुटकियों में पू-, पूरा का पूरा लाई ख़त्म हो जाता है। तो इसमें भी पूरा आ रहा है तो त्रिपुरा, ओके, तो लाई हराओबा त्रिपुरा। उसके बाद वर्ल्ड कॉटन डे समारोह, इसको देखिए इसका आयोजन किया गया था जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में। तो कैसे ध्यान रखेंगे, देखिए कॉटन, कॉटन डे समारोह, तो कॉटन कैंडी, कॉटन कैंडी दिखाए हैं आप लोग, जो, अ, मेलों में मिलती है, पिंक पिंक होती है, पिंक पिंक होता है और उसको मतलब बहुत सॉफ्ट होता है, खाएंगे तो उन्हें खाते ही गल जाती है, उसको कॉटन कैंडी बोलते हैं। पिंक पिंक जो डंडे में टांग के ऊपर ढेर सारा ले जाते हैं, तो उसी को बोलते हैं कॉटन कैंडी। और कॉटन कैंडी कितनी होती है, बहुत ही स्वीट होती है, बहुत ही मीठी होती है। तो स्वीट से बनाएंगे स्विट्ज़रलैंड में, चीनी का ही तो बनाते हैं, ठीक है, तो बहुत स्वीट होता है इसलिए क्या स्विट्ज़रलैंड, और स्विट्ज़रलैंड कहाँ, जेनेवा में। उसके बाद सातवां मालाबार, मालाबार नदी महोत्सव कहाँ पे आयोजन किया गया था, कोझिकोड केरल में। तो देखिए मालाबार, जो मालाबार तट होता है वो कहाँ, किस, किस तट को बोलते हैं, जो केरल वाला, केरल का जो तट होता है उसी को तो बोलते हैं मालाबार तट। तो सातवां मालाबार नदी महोत्सव भी कहाँ मनाया गया था, केरल में। उसके बाद केरल के कहाँ पे, कोझिकोड डिस्ट्रिक्ट में, कोझिकोड जिले में। उसके बाद इंडिया ड्रोन महोत्सव, इंडिया ड्रोन महोत्सव का आयोजन देहरादून में किया गया था। देखिए ड्रोन से क्या होता है, आप, आप जिस सीन को उतने अच्छे से नहीं देख पाएंगे उस, उस सीन को दिखाने के लिए किस, आ, इस, किस चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है, ड्रोन का। ड्रोन ऊपर उड़ता है तो काफ़ी दूर दूर की चीज़ें दिखती हैं, तो दूर दूर से देहरादून बना लेंगे। उसके बाद बेहदीन, बेहदीन खलम महोत्सव, बेहदीन खलम महोत्सव और नोंग करेम डांस फेस्टिवल, ये दोनों का आयोजन कहाँ पे किया गया था? मेघालय में। तो बेहदीन खलम ऐसे नहीं लग रहा कि कोई बेदखल कर दिया है, ठीक है, बेहदीन खलम तो बेदखल मान लीजिए कोई कर दिया है, और नोंग करेम, तो इन दोनों को मेघालय से कैसे कोरिलेट करेंगे? देखिए कोई धक्के मार के अगर आपको बेदखल करेगा तो आप क्या हो जाएंगे? गिर पड़ जाएंगे, घायल हो जाएंगे। तो घायल बेदखल कर दिया, धक्के, अब प्यार से तो बेदखल करेगा कोई नहीं, धक्के उकेल के या फिर धक्के मुक्के मार के बेदखल करेगा तो आप क्या हो जाएंगे? घायल हो जाएंगे, घायल से बेघाल है। उसके बाद नोंग करेम, नोंग करेम डांस फेस्टिवल को कैसे ध्यान रखेंगे? देखिए अगर कोई धक्के मार के आपको बाहर करेगा तो आप क्या हो जाएंगे भाई? नाक और कमर तो टूटेगी ही टूटेगी ना, ठीक है, नाक फूट जाएगा, कमर टूट जाएगी। तो नोंग करेम मेघालय, ठीक है। उसके बाद नमस्ते थाईलैंड महोत्सव, तो देखिए नाम है थाईलैंड, थाईलैंड लेकिन थाईलैंड में इसका आयोजन नहीं किया गया था, इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया था। और यो, योग महोत्सव का आयोजन भी नई दिल्ली में किया गया था। उल्लू महोत्सव जिसका जो है आयोजन पुणे में किया गया था। तो उल्लू क्या होता है, रात भर पूरे पूरी रात क्या होता है, जगते रहते हैं ना, तो पूरी रात पूरा दिन जगते रहते हैं, इसे उल्लू महोत्सव पुणे में आयोजन किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन, हमने देखा था कि पांचवा धर्म धम्म सम्मेलन का आयोजन राजगीर बिहार में किया गया था। और अगर बात करें अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन की तो ये किया गया था लुम्बिनी नेपाल में किया गया था। उसके बाद एशियन लीडरशिप समिट, इसका आयोजन थिम्पू में यानी भूटान में किया गया था। उसको कैसे ध्यान रखेंगे? अगर आपको एशिया का लीडर, लीडर बनना है, ठीक है, या फिर ऐसे ध्यान रखिए अगर आपको एशिया की लीडरशिप संभालनी है तो देखिए चंपू लोग तो नहीं संभाल सकते हैं, उसके लिए काफ़ी टैलेंटेड स्मार्ट, स्मार्ट नहीं, ठीक है, काफ़ी टैलेंटेड बंदा होना चाहिए, ठीक है। तो एशियन के लिए, एशिया की लीडरशिप संभालने के लिए चंपू लोग नहीं संभाल सकते, काफ़ी टैलेंटेड लोग चाहिए। तो तम चंपू से थिम्पू ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। उसके बाद जनांद्रिया, जनांद्रिया महोत्सव, इसका आयोजन देखिए ये एक प्लेस है जिसका, उम, सऊदी अरब में, तो इसका आयोजन वहाँ, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। उसके बाद विश्व रोबोट सम्मेलन, देखिए रोबोट सम्मेलन का आयोजन जो था वो बीजिंग चीन में किया था। देखिए रोबोट इंसान कब बनाता है, इसका यूज़ कब कर सकता है, जब वो बहुत बिजी हो किसी दूसरे काम को करने के लिए, उसके पास टाइम ही ना हो, तो बहुत बिजी होता है तो रोबोट को वो काम दे देता है। तो बिजी से बीजिंग। और द्विजिंग महोत्सव हमने कैसे याद रख किया था, द्विजिंग और बीजिंग सेम सेम आ रहे हैं ना, तो सेम सेम से असम एसोसिएट किया था। उसके बाद प्रथम आदिवासी उद्यमिता सम्मेलन, इसका आयोजन जो था वो छत्तीसगढ़ के दांतेवाड़ा में किया गया था। कैसे था, हमने देखा था जनजातीय नृत्य महोत्सव, तो जनजाति चाहे आदिवासी बोलिए, तो चाहे जनजाति की संख्या भी कम, आदिवासी की संख्या भी कम, और पूछा गया था कितनी है तो छत्तीस हमने बताया था, तो यहाँ पे भी छत्तीस बताइए, तो छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के कहाँ पे दांतेवाड़ा में किया गया था। उसके बाद बिस, बिस्केट जतरा, बिस्केट जतरा का जो आयोजन किया गया था वो नेपाल में किया गया था। तो बिस्किट को कैसे ध्यान रखेंगे, देखिए बिस्किट को आप ऐसे बनाइए, देखिए बिस्किट जो है हमेशा कैसी पसंद आती है, कठोर बिस्किट कैसी होती है, कठोर, जैसे मतलब कठोर हो, बहुत क्रिस्पी होती है ना, तभी आपको सबको पसंद आती है, मतलब कठोर होती है। और अगर वहीं नम पड़ जाए बिस्किट तो अच्छी लगती है क्या? नहीं ना। तो बिस्किट कठोर ही पसंद आता है, तो कठोर से काठमांडू ऐसे याद रखिएगा। और काठमांडू कहाँ है? नेपाल। उसके बाद भारत, भारत बिस्बादेन सम्मेलन, इसका आयोजन भी भारत में किया गया था। उसके बाद वैश्विक मलेरिया शिखर सम्मेलन का आयोजन यूनाइटेड किंगडम में। देखिए मलेरिया, मलेरिया के जो मतलब किससे फैलता है मलेरिया? मच्छर से। तो जो मच्छर होते हैं वो हमेशा यूनाइट करके आते हैं। यूनाइट का मतलब हमेशा एकजुट, एकजुट में आते हैं, तो यूनाइट करके आते हैं, है ना। तो कहाँ पे? यूनाइटेड किंगडम में। फूलदेई त्यौहार, फूलदेई त्यौहार का उत्तराखंड में। तो उत्तराखंड कैसे ध्यान रखेंगे हम? देखिए सबसे ज़्यादा पूजा पाठ जैसे जितने भी प्रयाग, प्रयाग वो होते हैं, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग और ये सारे कितने भी बहुत सारे मंदिर हैं ना उत्तराखंड में, तो वहाँ पे फूल चढ़ाएंगे उनको, तो उत्तराखंड। उसके बाद पुष्कर मेला पता ही है कहाँ पे, इसका राजस्थान में आयोजन किया। अगर हाथी उत्सव आप, आप अगर भूल जाएंगे कि हाथी उत्सव, हाथी उत्सव मेनली राजस्थान के जयपुर में इसका आयोजन किया जाता है। तो देखिए कैसे याद रखेंगे, देखिए जो राजा महाराजा होते हैं वो कैसे आते हैं, हाथियों पे आते हैं ना, हाथियों पे आते हैं और उनको, उनकी क्या करते हैं, सब जय जयकार करते हैं। तो हाथी महोत्सव कहाँ पे? जयपुर में किया जाता है, उनकी सब जय जयकार करते हैं तो जयपुर में। और पुष्कर क्या करते हैं, फूल छिड़कते हैं, तो वो भी राजस्थान में हो गया। लोसांग, लोसांग त्यौहार सबसे पहले याद करिए, हमने सब स्टार्टिंग में ही बताया था कि सॉन्ग हम गाना कब गाते हैं, जब हमें सिक्के मिलते हैं यानी पैसे मिलते हैं। और लोसार अगर सारे के सारे पैसे चले जाएँ तो हिमाचल चल आ रहा है ना, चले जाएँ तो हिमाचल प्रदेश बन रहा है। तो लोसार महोत्सव जो है हिमाचल प्रदेश में आयोजन किया गया था, लेकिन लोसांग त्यौहार का कहाँ पे, सिक्किम में। सूरज कुंड मेला ये हमेशा जो है फरीदाबाद, हरियाणा के फरीदाबाद में लगता है। और पोंगल और जलीकट्टू त्यौहार ये तमिलनाडु का त्यौहार है, कैसे याद रखेंगे? तमिल, आप किसी से अगर गल, गल करना मतलब क्या होता है, किसी से बातचीत करना, ठीक है। तो पोंगल आप गल किसी से कर, तभी कर सकते हैं जब किसी दूसरे व्यक्ति से मिलेंगे तभी ना। तो मिलना, मिल किस में आ रहा है, तमिल में, तमिलनाडु। और जल्लीकट्टू और गल बातचीत क्या कर रहे हैं, हम यहाँ जल गए, हम वहाँ कट गए, ठीक है। जलना कटने की बात कर रहे हैं तो जल्लीकट्टू मिलने पे बात कर रहे हैं, तो यही सब हो गया तमिलनाडु। थोड़े से और बचे हैं दो तीन। उसके बाद देखिए क्या है, रण उत्सव और उ, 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 उगादी त्यौहार, ठीक है। तो रण उत्सव और उगादी त्यौहार कहाँ पे आयोजन किया गया था, इसका गुजरात में। तो कैसे यहाँ रखेंगे, देखिए उगादी, तो उगादी मतलब आप ऐसे बना सकते हैं, उड़ा उड़ा कर गाड़ी चलाना, ठीक है। उड़ा उड़ा कर गाड़ी गाड़ी अगर आप चलाएंगे तो क्या हो जाएंगे, एक्सीडेंट हो जाएगा। तो एक्सीडेंट हो जाएगा तो भाई ज़िंदा तो रहेंगे नहीं, क्या बोलेंगे सब लोग गुजर गया, ठीक है। तो से गुजर गया से गुजरात, उड़ा उड़ा कर गाड़ी चलाएंगे तो क्या हो जाएंगे, गुजर जाएंगे, यानी गुजरात। और रण महोत्सव, रण महोत्सव ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि मतलब हमेशा सही रणनीति से गाड़ी चलानी चाहिए। तो इसमें देखिए दोनों भी ध्यान आ सकता है। सही रणनीति का मतलब क्या, जहाँ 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 बहुत भीड़ है वहाँ थोड़ा आराम से चलाइए, जहाँ खाली है वहाँ थोड़ा तेज़ कर सकते हैं, ब्रेकर आए तो ध्यान से चलाइए, ठीक है। सही रणनीति से चलाइए तो आप नहीं गुजरेंगे, ऐसे याद रखिए। उसके बाद कंबाला, कंबाला भैंसा दौड़, तो ये बहुत ही फेमस है, ठीक है। ये कहाँ, इसका आयोजन कर्नाटक में किया जा सक, किया जाता है। तो कैसे याद रखेंगे, देखिए भैंसा दौड़ यानी अब मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है, खा खा के बिल्कुल भैंस जैसा हो, हो गया है और लोग उसको बोलते हैं भाई थोड़ा दौड़ा कर, थोड़ा दौड़ा कर, लेकिन वो क्या करता है, बहुत नाटक करता है, दौड़ना ही नहीं चाहता है ना। तो नाटक करता है तो कर्नाटक याद रखेंगे। कोई भैंस जैसा हो, हो गया, सब बोलते हैं कि भाई थोड़ा नाटक मतलब थोड़ा दौड़ा कर, दौड़ता ही नहीं है और बहुत नाटक करता है नहीं दौड़ने का, हमेशा बहाने बनाता है। तो कंबाला, हम आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, हमेशा कंबल में लेटा रहता है, दौड़ने दौड़ने का बोलो तो नाटक करने लगता है। तो कंबाला भैंसा दौड़ कर्नाटक। उसके बाद मकई महोत्सव और नमस्ते ओरछा महोत्सव, ये एमपी में इसका आयोजन किया जाता है। तो ओरछा तो जानते ही हैं कि एमपी में एक जगह है ओरछा, तो नमस्ते ओरछा महोत्सव वहीं आयोजन किया जाता है। और मकई महोत्सव कैसा है, मक्के की रोटी होती है और मक्के की रोटी जो होती है वो हमेशा जैसे तवा है, तवे के हमेशा सेंटर में रखी जाती है ना, रोटी बनाई जाती है, तो यानी मध्य में रखी जाती है, तो मध्य से बनाएंगे मध्य प्रदेश। तो ये था पूरा महोत्सव के बारे में। तो ये सभी हमने ट्रिक से याद याद किया, मे बी बहुत फ़नी होगा बट इंटरेस्टिंग रहा होगा आप सबको, हमें I know सबको याद होगा आराम से। तो अगर आपको एक बार फिर से रिवीजन करने की ज़रूरत है तो दोबारा आप जो है अपना स्पीड, मतलब जो अपना स्पीड नहीं, जो स्पीड है वो बढ़ा के देख सकते हैं। So thank you for watching, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।